कक्षा 7 विज्ञान का पेपर, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अम्ल स्वाद में, तो अम्ल स्वाद में जो है खट्टे होते हैं। अम्ल जो है नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं, ठीक है। क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं, माने तीखा होता है। और क्षार लाल लिटमस पत्र को जो है नीला कर देता है। क्षारों की रासायनिक प्रकृति जो है, क्षारों की रासायनिक प्रकृति क्षारीय होती है। दो नंबर क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनना है। रक्त का थक्का बनना किस कोशिका की उपस्थिति के कारण होता है? तो आपको हम बता दें प्लेटलेट्स के कारण होता है। ग नंबर आंसर। इंद्रधनुष में कुल सात रंग होते हैं। कितने रंग होते हैं जी? तो सात रंग होते हैं। अम्ल क्षार की अभिक्रिया से बनता है, तो अम्ल क्षार की अभिक्रिया से बनता है लवण। आंसर हो जाएगा क नंबर। पवन वेग मापता है, पवन का ताप या पवन वेग, तो पवन वेग मापता है। कीट भक्षी पौधा होता है, तो कीट भक्षी पौधा होता है घटपड़ी। आंसर हो जाएगा ग नंबर। तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन में से सही कथन के सामने सही का निशान लगाना है और गलत के सामने गलत लगाना है। तो आपका क्वेश्चन है पहला, हम सभी को जल का उपयोग मितव्ययिता से करनी चाहिए, सही है। कवक यानी फंजाई अपना पोषण मृत और अपघटित जैव पदार्थों से करते हैं, सही है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2005 से 2015 की अवधि को जीवन के लिए जल का कार्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक के रूप में घोषित किया, ये भी सही है। चार नंबर, सुई चुंबक विद्युत प्रवाहित तार के निकट लाने पर विक्षेपित होती है, ये आपका गलत है, ठीक है। फिनोल्फथलीन गुलाबी रंग का अम्ल क्षार सूचक है, ये आपका सही है। और देखिए अगला क्वेश्चन है चार नंबर, पौधों में पदार्थों का संवहन क्यों होता है? जाइलम और फोलियम ऊतकों के क्या कार्य है? दोनों का आंसर आपको बताते हैं। पौधों के लिए पोषक तत्व है जैसे जल, खनिज पदार्थ और भोजन इत्यादि। पौधों के विभिन्न अंगों तक संवहन द्वारा ही पहुंचता है। अगर ये पदार्थ नहीं पहुंचेंगे तो पौधों का विकास रुक जाएगा। पौधों के प्रत्येक अंग की वृद्धि और विकास के लिए पदार्थों का संवहन जो है आवश्यक है। पौधों में संवहन जो है ऊतक, जाइलम, फोलियम होते हैं, ठीक है। जाइलम तथा फोलियम के कार्य देखिए। जाइलम का कार्य होता है, जाइलम ऊतक जड़ जड़ों से जल और खनिज लवण पौधों के तनों तथा पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करता है, ठीक है। और फोलियम क्या होता है? फोलियम का कार्य है पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन पूरे पौधों में पहुंचाने का फोलियम ऊतक जो है कार्य करता है। उसके बाद आपका छः नंबर क्वेश्चन है, कैसे प्रदर्शित करेंगे कि प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य का प्रकाश अनिवार्य है?
एक पौधे के गमले की किसी बगीचे में रखेंगे जहां उसे पर्याप्त सूर्य का प्रकाश मिले, मतलब कि दो गो पौधा लगाइए, एगो जहां सूर्य का प्रकाश मिले, दूसरा जो है प्रगति के दूसरे पौधे का बल्ब का प्रकाश मिले, मतलब घर में रख दीजिए, लाइट जला दीजिए, ठीक है। प्रतिदिन दोनों पौधों को जल दीजिए, मतलब बराबर बराबर दोनों को जल भी आप दीजिए। एक सप्ताह के बाद दोनों पौधों का अवलोकन करेंगे तो आप पाएंगे कि कमरे में रखे पौधे की अपेक्षा बगीचे में रखे पौधे की वृद्धि अधिक होती है। दूसरे सप्ताह में आप ये पाएंगे कि जो रूम में रखा हुआ है, यानी कमरे में जो रखा हुआ है, उसका पत्ती पीला हो जाएगा और वो सूख जाएगा, ठीक है। लेकिन प्रकाश वाला जो है, सूर्य का प्रकाश जिस पर पड़ता होगा वो जो है उसका पत्ता हरा हो जाएगा और वो बढ़ते चला जाएगा, ठीक है। इससे हम यही हमको जो है मिलेगा।